नमस्कार दोस्तो आज हम आप लोगों को दात खाज खुजली का रामबाड इलाज लेकर आए हैं दोस्तो आप लोग देख लीजिए या सैली सेलिक एसी आईपी पाउडर है दोस्तो आपको अपने नजदे की मार्केट में आसानी से मिल जाएगा दोस्तो या केवल मातर 10 ग्राम का पाउडर है दोस्तो आपने दे की मार्केट में किसी भी मेडिकल इस्टोर पर खरीच सकते हैं दोस्तो या जो पाउडर है भारत के हर मेडिकल इस्टोर पर आसानी से उपलवद है दोस्तो इसकी जो कीमत है जाना नहीं है केवल इसकी कीमत है दोस्तो 20 रूपे आप लोग देख लेजिए इसकी जो कीमत है केवल 20 रूपे है दोस्तो आप लोग 20 रूपे में अपने दाद खाज खुजली को जड़ते खतम कर सकते हैं क्योंकि आप लोग जानते हैं कि अगर आ अमेंसा ऐसा प्रोब्लम होता है कि जो आप समझ नहीं सकते हैं क्योंकि पहला कारण है कि आपको खुद देखने को ठीक नहीं लगता है, देखने में आपको अच्छा नहीं लगता है और दूसरा जो इकाम करता है आपके ब्लड को चूसता है यहीं कि आपके खोन को जलाता है नश्ट करता है तो दोस्तो ऐते इस्थित में आप अपने सरीर में किसी भी प्रकार की दाद खाज खुजली से परेशान हैं पुराने से पुराने तो कैसे खतम करें दोस्तो सबसे पहले आप खरीद लेजिये और खरीद कर अपने घर लेकर आएं दोस्तो आपको हम बता रहे हैं देखिए दोस्तो आप इसे खोलेंगे तो इसमें छोटा सा एक प्लास्टिक रहेगा दोस्तो देख लेजिए यह छोटा सा प्लास्टिक है और इसमें पाउडर रखा हुआ है 10 ग्राम दोस्तो इसमें 10 ग्राम पाउडर है आपको इस पाउडर का कैसे प्रियोग करना है अपने दात खाज खुजली के अस्थान पर तो दोस्तो आपको एक छोटी सी कटोरी लेनी है आपको छोटी सी कटोरी में एक चमच पाउडर को निकाल लेना है और दोस्तो इसके साथ आपको एक कोकोनट फायल लेना है जिसे आप नारियल का तेल भी कह सकते हैं तो दोस्तो ऐसे इस तित में आपको इसके साथ लगाने के लिए छोटा सा नारियल का तेल खरीदने और खरीदने के बाद दोस्तो आपको उस कटोरी में आपको एक चमच पाउडर और एक चमच तेल को मिलाएं कम से कम दोस्तो आपको दोसे तीन मिनट अच्छी त तेल को तो आपके जो कटोरी में सामागरी रहेंगे तेल और age तरा से मिल जाएंगे मिल जाने के बाद दोस्तों आप अपने उन एस्थानों पर लगाएं जहाँ पर आपके दाथ खाज खुजली है एकजिमा जैसे रोग हैं तो दोस्तों आप लोग जानते हैं अधिकान से एक जिमा क्यों होते हैं तो दोस्तों अधिकान से एक जिमा आपके खान पान के कारण यहीं कि आपके खराब खान पान के कारण होते हैं तो दोस्तों अगर आप इसका प्रयोग करते हैं तो आपको हरी सबजियां का सेवन करना बढ़ेगा और इस प्रकार इसका प्रयोग करते हैं आपके शरीर में किसी भी प्रकार के दाद रहेंगे तो जड़ से खतम हो जाएंगे दोस्तों आपको मातर एक पैकेट लेना है दोस्तों आपको मातर दस कराम लेना है और इसे लगाना है मातर आपको दिन में एक बार इसे दाद के अस्थान पर लगाना है तो दोस्तों आपको दाद के अस्थान के अत्री आपको इसे नहीं लगाना है अगर आपके कहीं भी छहरे पर या शरीर के कहीं भी दाने पड़ गए हैं दाद या खुजलाते खुजलाते आपके रेट कलर के दाने पड़ गए हैं तो आप उस अस्थान पर भी इसे लगा सकते हैं और लगा कर दोस्तो आप कम से कम दस मिनट अपने उन अस्थानों पर छोड़ दें यह दोस्तो दवा रहने दीजिए दवा दस मिनट तक रह जाएगी तो आपके जो भी दाद रहेंगे दाने रहेंगे चल कर नश्ट हो जाएंगे दोस्तो आपको मात्र दो दिन में पुराने से पुराने दाद को जला कर नश्ट कर देगा यह दवा जो है अजमाया हुगा है दोस्तो यह दवा हम कई लोगों पर अजमार चुके हैं तब उसके बाद दोस्तो आपको आज हम बीडियों बना कर भेज रहे हैं तो दोस्तो ऐसे हालत में आपके सरीर में कितना भी पुराना से पुराना रहेगा ताद तो जड़ से खतम कर देगा ये मेरा सव प्रतिसत गारांटी है कि आपके पुराने से पुराने दाग को मातर एक हफते में जड़ से खतम कर देगा अगर आपको दिन में समय नहीं मिलता है लगाने को तो तो दोस्तो ऐसे हालत में उन लोगों के लिए मातर रात में इसका प्रयोग करें क्योंकि अगर रात में इसका प्रयोग करते हैं उन अस्थानों पर प्रयोग करना है ध्यान देनी की ए बात है कि केवल आप उन अस्थानों पर इसे लगाएं जहां पर आपके दाद खाज खु लाइक चरूर करें यह पीडियों अपने दोस्तों और मित्रों के फेस्बुक और वाटसप पर अधिक से अधिक से जरूर करें दोस्तों अगले पीडियों में हम आप से फिर मिलेंगे